जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MANISH BHAI study YouTube channel पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सभी को यह जानकारी मिलने वाली है कि आखिर बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के फिजिकल को लेकर आप सभी के लिए यहाँ पे एक बड़ी अपडेट निकल के आ चुकी है, जिसका आप सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि आखिर इसका फिजिकल कब होगा, तो वही आप सबके लिए यहाँ पे निकल के आ चुका है। और आज के इस वीडियो में आप सभी को यहाँ पे कंफर्म डेट पता चलने वाली है। नहीं दोस्तों, आपको मंथ नहीं पता चलेगा, आज के इस वीडियो में आपको यहाँ पे डेट पता चलने वाली है। तो मैं उन सभी बच्चों से कहना चाहता हूँ जो बच्चे बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर तैयारी कर रहे हैं, वो अपनी तैयारी जो है अब यहाँ पे शुरू कर दें, चाहे एग्जाम हो चाहे आप सभी का फिजिकल हो, ये दोनों आप सबके लिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और इससे भी बड़ी बात यहाँ पे क्या निकल के आ रही है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। एडमिट कार्ड आप सबके यहाँ पे बहुत जल्द यहाँ पे आप सभी के एडमिट कार्ड भी जारी हो जाएंगे। अभी तक जो यहाँ पे आंकड़े लगाए जा रहे थे कि एसएससी जीडी का फिजिकल होगा, फिर आप सभी का फिजिकल होगा, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर जिस प्रकार से मैं आपको बहुत दिन पहले से यह जानकारी देते हुए आ रहा हूँ कि जैसे तैयारी सेंटर पर हो गई है उसी तैयारी के हिसाब से आप सभी का फिजिकल यहाँ पे कंडक्ट करवा लिया जाएगा। आप मेरी बात को समझे नहीं होंगे, लेकिन इस वीडियो को अगर आप पूरा देखेंगे तो आप सारी बातों को समझ जाएंगे और आपके जो भी डाउट्स थे सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सारी जानकारी मैं आपको बताता हूं कि आखिर आपको फिजिकल में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाने हैं, फिजिकल आप सभी का कैसे होने वाला है, सब कुछ इस वीडियो में आपको जानकारी मिल जाएगी। लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि आप सभी अगर बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में सिलेक्शन पाना चाहते हैं, फाइनल में अगर आप सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो आप एग्जाम की तैयारी भी अभी से शुरू कर दीजिए। आप अपने सिलेबस को कंप्लीट कर रहे होंगे, लेकिन इसी बीच आप सबको बता दें कि आप सभी को यहाँ पर टेस्ट लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर क्यों नहीं कर रहे हो, आप सभी यहाँ पे मॉक टेस्ट जरूर लगाइएगा। उससे आप सभी का टाइम मैनेज होगा और आप सभी का यहाँ पे एक्सपीरियंस बढ़ेगा एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व करने का। तो आप सभी मॉक टेस्ट जरूर लगाइएगा। दोस्तों अगर आप सभी मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आप सभी मॉक टेस्ट यहाँ पे टेक्स्ट बुक पर लगाइएगा। अगर आप डिफेंस तैयारी कर रहे हैं, रेलवे तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी बैंकिंग तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी टेक्स्ट बुक पर टेस्ट जरूर लगाइएगा, क्योंकि टेक्स्ट बुक पर सिलेक्शन वाली दिवाली नाम से यहाँ पे सेल चलाया जा रहा है, जिसके माध्यम से आप एक बार टेक्स्ट बुक परचेस करेंगे, आप सभी पूरे साल किसी भी गवर्नमेंट जॉब की एग्जाम की तैयारी इस टेक्स्ट बुक से कर सकते हैं। This Diwali enjoy the biggest price drop में आपको यहाँ पे मिलने वाला है। बहुत ही कम प्राइस में आप सभी को यहाँ पे टेक्स्ट बुक पर ऑफर मिलने वाले हैं पूरे एक साल के लिए। ठीक है, आपको बता दें यहाँ पे एक साल के लिए आप सभी एक बार टेक्स्ट बुक परचेस करेंगे, पूरे साल आप सभी किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी इस टेक्स्ट बुक से कर सकते हैं। और इसमें क्या प्राइस रहने वाला है ये आप सभी को यहाँ पे उनतीस अक्टूबर को लाइव हो जाएगा, और जिससे एक से एक गरीब बच्चा भी यहाँ से टेस्ट पास प्रो परचेस करके पूरे साल किसी भी गवर्नमेंट जॉब की एग्जाम की तैयारी इससे कर सकता है। और दूसरी बड़ी बात क्या है, आप सभी को टेक्स्ट बुक पर यहाँ पे आठ सौ प्लस आप सभी को अलग अलग गवर्नमेंट जॉब का एग्जाम टेक्स्ट बुक पर देखने को मिल जाएगा। आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी टेक्स्ट बुक से कर सकते हैं। उसी के साथ में आप सभी को यहाँ पे अस्सी हज़ार प्लस आप सभी को यहाँ पे मॉक टेस्ट देखने को मिलने वाला है अलग अलग गवर्नमेंट एग्जाम का, और सत्रह हज़ार आप सभी को यहाँ पे पीवाईक्यू भी देखने को मिलेगा, जो कि हर एक एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए पीवाईक्यू का बहुत बड़ा रोल होता है। आपको कहीं अलग से यहाँ पे खोजने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक बार टेस्ट पास प्रो अगर आप यहाँ से परचेस करते हैं टेक्स्ट बुक पर, आप सभी पूरे साल किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर सकते हैं। इस पर आप सभी को लाइव क्लासेस मिलने वाली है। साथ ही यहाँ पे बात करें तो टू पॉइंट लाख बच्चे जो हैं ऑलरेडी टेक्स्ट बुक पर एक्टिव हैं। तो कहीं ना कहीं सोच सकते हो टेक्स्ट बुक आप सबके सिलेक्शन दिलाने के कितने ज़्यादा करीब है। आप टेक्स्ट बुक पर टेस्ट जरूर लगाइएगा। इसी साथ में आपको टेक्स्ट बुक यहाँ पे टोटल 12 प्लस लैंग्वेज में आप सभी को यहाँ पे टेक्स्ट बुक मिलने वाला है। तो बिना देरी करते हुए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया, जाकर एप्लीकेशन डाउनलोड करिए और फटाफट आप सभी उनतीस अक्टूबर का वेट करिए। उनतीस अक्टूबर को बहुत बड़ा सेल आने वाला है। चीज़ यहाँ पे क्लियर हो गई। तैयारी को लेकर आप भी यहाँ पे अच्छे से मन बना लीजिए और अपनी तैयारी जो है अच्छे तरीके से करिएगा, ठीक है। अब बड़ा मुद्दा यहाँ पे क्या उठता है कि आखिर आपकी फिजिकल डेट यहाँ पे निकल के आ रही है, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आप सभी को यहाँ पे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। अगर आप फिजिकल देने जाते हैं तो उस वक्त आप सभी के कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं। देखिए आपको बता दें, इस वक्त आप सभी के यहाँ पे पास आपके पास एक आईडी प्रूफ होना चाहिए। आईडी प्रूफ में आप सभी Aadhaar card, voter ID, driving licence, passport, any document, कोई भी डॉक्यूमेंट आप लेकर जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन आईडी प्रूफ में आपके पास यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे होना चाहिए। इसके साथ में आप सभी यहाँ पे अपने टेंथ की मार्कशीट भी लेकर जाइएगा, ठीक है। क्योंकि होता क्या है, कभी-कभी डेट ऑफ बर्थ में, मतलब डेट ऑफ बर्थ में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, इसकी वजह से यहाँ पे डीओबी के लिए कोई प्रूफ मांगते हैं, वो आप सबका टेंथ की मार्कशीट जो है पूरी पूरी मदद कर देगी। तो आप साथ में यहाँ पे अपने टेंथ की मार्कशीट भी रखिएगा। उसके साथ में आप सभी को यहाँ पे अपने दो पासपोर्ट साइज का फोटो भी लेकर जाना है फिजिकल ग्राउंड में, ठीक है। इसके बाद आप सभी को यहाँ पे अपना बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का एक एडमिट कार्ड लेकर जाना है, जो कि एडमिट कार्ड आप सभी को यहाँ पे अगले महीने में देखने को मिलने वाला है। आप सभी जानते हैं अक्टूबर का महीना बीत रहा है और अगले महीने में आप सभी को यहाँ पे बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर के एडमिट कार्ड भी देखने को मिल रहे हैं। तो बिल्कुल आपको यहाँ पे घबराना नहीं है, आपको अपने फिजिकल की तैयारी अभी से शुरू कर देनी है, क्योंकि अगर आप मेल हैं तो आपकी यहाँ पे रनिंग होने वाली है सोलह सौ मीटर, आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा यहाँ पे छः मिनट तीस सेकंड के अंदर। अगर आप फीमेल हैं तो आपकी रनिंग यहाँ पे होने वाली है आठ सौ मीटर, आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा यहाँ पर टोटल चार मिनट पैंतालीस सेकंड के अंदर। मेल की हाइट है यहाँ पे एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल की हाइट है यहाँ पे एक सौ पचपन सेंटीमीटर। इस प्रकार से अगर आप तैयारी करेंगे तो आप सिलेक्शन लेकर जाएंगे। इसमें कोई भी हाई जंप, लॉन्ग जंप, गोला फेंक, भाला फेंक, ये सब कुछ नहीं होता। नॉर्मली आप सबका फिजिकल होता है। अगर आप सिलेक्शन के काफ़ी करीब हैं, अगर आप सिलेक्शन पाना चाहते हैं तो फटाफट आप सभी टेस्ट लगाइए और अपनी फिजिकल की तैयारी करिए, क्योंकि आपको बता दें जब एक बार किसी भी भर्ती का प्रोसेस शुरू होता है तो आप सभी की भर्ती यहाँ पे एक बार में यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। मतलब जैसे फिजिकल हुआ उसी के एक दो महीने बाद आपका एग्जाम हो जाएगा, उसी के एक महीने बाद आप सभी का रिजल्ट आ जाएगा। ऐसे ऐसे यहाँ पे प्रोसेस जो है वो बहुत जल्द यहाँ पे स्टार्ट होता है। आप सभी जानते होंगे कि यहाँ पे इसका ट्रेनिंग शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। सीआईएसएफ ने यहाँ पे हेड कांस्टेबल मेडिकल दो हज़ार चौबीस वाली वैकेंसी का अपने ट्रेनिंग शेड्यूल जारी किया है, जो कि अक्टूबर सितंबर अक्टूबर 2025 में बच्चों को ट्रेनिंग के लिए भी जाना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं देखा जाए तो इन्हीं दिनों के अंदर आप सबकी पूरी भर्ती को यहाँ पे कंप्लीट किया जाएगा। और जो एसएससी जीडी का फिजिकल जिस जिस सेंटर पर हो रहा है उसी में से टोटल 40 फिजिकल सेंटर को अलग किया जाएगा और उसमें बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का फिजिकल होने वाला है। तो मैं इसलिए आप सभी से कहना चाहता हूं कि आप सभी को बता दूं कि अब आप सभी ये मत सोचिए कि फिजिकल पर तैयारी होगी, ग्राउंड बनेगा, उसके बाद आपका एडमिट कार्ड जारी होगा, क्योंकि एसएससी जीडी का फिजिकल जिस ग्राउंड पे हो रहा है, जिस रोड पे हो रहा है, सेम उसी जगह पर बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का भी फिजिकल जो है वो कंडक्ट करवा लिया जाएगा।
कोई भी यहाँ पे अलग से तैयारी करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी सेंटर वालों को। इसलिए मैं आप सभी को कह रहा हूँ, अचानक ही आप सभी के यहाँ पे नोटिस या फिर एडमिट कार्ड जारी होने वाला है। आप सभी यहाँ पे तैयारी में लगे रहिए। अगले महीने यानी नवंबर में अगर बात की जाए तो पंद्रह नवंबर तक आप सभी के यहाँ पे आंकड़े बताए जा रहे हैं। जो जानकारी मिली है उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे पंद्रह नवंबर से लेकर बीस नवंबर के बीच में आपके फिजिकल यहाँ पे शुरू होने की अपडेट मिल रही है। आप मेरी बात को यहाँ पे नहीं समझेंगे, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप अभी से तैयारी करेंगे तो आप सिलेक्शन लेकर जाएंगे, नहीं तो बच्चे बहुत ज़्यादा कमेंट करते हैं कि आखिर अचानक एडमिट कार्ड आ गया लेकिन आपने इन्फॉर्मेशन नहीं दिया। इसलिए मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ, पंद्रह नवंबर से लेकर बीस नवंबर के बीच में यहाँ पे कुछ बड़ा होने वाला है। बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर को लेकर आपके यहाँ पे फिजिकल शुरू होने की बात कही जा रही है और ये लेटेस्ट अपडेट है आप सभी के लिए। जैसे मेरे पास यहाँ पे नोटिस आएगा मैं आप सभी को नोटिस दिखाकर भी जानकारी दे दूंगा, लेकिन अभी के लिए आप सभी मैं जो बता रहा हूँ उसे आप सभी गौर सुनिएगा कि पंद्रह नवंबर से लेकर बीस नवंबर के बीच में आप सभी के फिजिकल यहाँ पे शुरू हो सकते हैं या फिर आप सभी के एडमिट कार्ड ही इसी डेट पे जारी हो सकता है। लेकिन इन डेटों के बीच में कुछ ना कुछ आप सभी का यहाँ पे होने वाला है, क्योंकि जैसे जैसे यहाँ पे जिस भी सेंटर पर जो तैयारी की गई है उसी तैयारी के दौरान आप सभी का यहाँ पर फिजिकल भी कंप्लीट करवा लिया जाएगा बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का। बात रही फॉर्म स्टेटस को लेकर, तो बहुत सारे बच्चे फॉर्म स्टेटस को लेकर परेशान होते हैं, अभी भी यहाँ पे सबमिट बता रहा है। तो फॉर्म स्टेटस एक, एक साथ सभी का जारी होता है। ऐसा नहीं है कि अगर आपका कल यहाँ पे अप्रूव हो गया, मेरा परसों यहाँ पे पे अप्रूव्ड होगा, ऐसा नहीं है। एक साथ एक बार में सभी का फॉर्म यहाँ पे अप्रूव्ड होना होगा तो अप्रूव हो जाएगा, रिजेक्ट होना होगा रिजेक्ट हो जाएगा। तो उसको लेकर आप बिल्कुल चिंता मत करिएगा, क्योंकि बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर या फिर बीएसएफ कोई भी जब भर्ती निकालती है तो फॉर्म स्टेटस जो है वो एक साथ यहाँ पे सभी का जारी करता है। हो सकता है आप सभी सो रहे हो, सुबह उठ के देखो आपने यहाँ पे फॉर्म आप सबका यहाँ पे अप्रूव हो गया हो। तो ऐसे ही यहाँ पे एक साथ सभी का फॉर्म अप्रूव होता है, बारी बारी नहीं होता आईटीबीपी की तरह, ठीक है। तो इसलिए मैं आप सभी को कह रहा हूँ कि पूरी तरीके से फोर्स तैयार है, बस आपको यहाँ पे अपनी प्रिपरेशन करने की जरूरत है। आप बाद में कहोगे मैं प्रिपेयर नहीं था और मैं यहाँ पे फेल हो गया फिजिकल, तो ऐसी गलती ना करते हुए फिजिकल तैयारी आप सभी शुरू कर दीजिए। समय आपके पास जो है कम है, बहुत समय नहीं अगर देखा जाए तो, क्योंकि अगले महीने अगर आपके फिजिकल यहाँ पे शुरू हो रहे हैं और ये महीना भी बीतने वाला है तो कितना समय है, पता लगेगा एडमिट कार्ड आ गया, आप रनिंग करना शुरू कर दिए हो, रनिंग करते करते आपके पैर में दर्द हो गया, आप सभी रनिंग नहीं कर पा रहे हो। तो ये गलती मत करिएगा, फिजिकल तैयारी आप सभी करिएगा। साथ ही बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे कि आखिर इसमें सेफ स्कोर क्या रहने वाला है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका फिजिकल के समय डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा। फिजिकल के समय आप सभी का सिर्फ यहाँ पे फिजिकल होने वाला है और फिजिकल के समय आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाना है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। टेंथ की मार्कशीट लेकर जाना है, बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्टर का एडमिट कार्ड लेकर जाना है, एक आईडी प्रूफ लेकर जाना है और दो पासपोर्ट साइज का फोटो लेकर जाना है। इतना ही डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे फिजिकल में लेके जाने हैं। बाकी जब आप फिजिकल क्वालिफाई कर लोगे, एग्जाम क्वालिफाई कर लोगे, टाइपिंग क्वालिफाई कर लोगे, फिर आप सभी के यहाँ पे डीवी होगा और डीवी में आप सभी को यहाँ पे अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बाकी सारी चीज़ें आपको लेकर जाना है। और मैं उन सभी बच्चों को बता दूँ, अगर आप फिजिकल के लिए जा रहे हैं, अगर आप S C S T O B C हैं तो आप सभी अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी फिजिकल में लेकर जरूर जाइएगा। हो सकता है आपको इससे कुछ यहाँ पे वहाँ पे मतलब मांग सकते हैं रिलैक्सेशन के लिए, ठीक है। तो आप कास्ट सर्टिफिकेट जरूर लेकर जाइएगा। बाकी जैसा भी जो कुछ होगा मैं आपको आगे आने वाले समय में अपडेट करता रहूँगा। बाकी आप फिजिकल तैयारी शुरू कर दीजिए। आपको MANISH BHAI STUDY YouTube channel के माध्यम से जानकारी दी जा रही है कि आप सभी का फिजिकल जो है नवंबर के महीने में शुरू होने की बातें कही जा रही है, आंकड़े मिल रहे हैं। और जो अभी तक जानकारी मेरे पास आई है, जो लेटेस्ट अपडेट है वो यही है कि नवंबर का महीने में फिजिकल शुरू होने वाले हैं। तो आप तैयारी में लगे रहिए। बाकी जैसा भी होगा मैं आप सभी को जानकारी जरूर दूंगा। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय।